क्या मोबाइल फोन एक PC को रिप्लेस कर सकते हैं? यार ये बहुत ज्यादा डिबेटेबल टॉपिक है आज के समय में, जहां पर देखा जाए तो लोगों का ये आर्गुमेंट आ जाता है हमेशा, यार PC बहुत सारे काम कर सकता है, इतना पावरफुल, इतनी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी, आप इतने अच्छे गेम खेल सकते हो, ये सारे काम कर सकते हो। बात बिल्कुल सही है यार, PC यार कभी भी परफॉर्मेंस इन टर्म्स में कभी बराबरी नहीं कर सकता। लेकिन जब हम इसका एक दूसरा एस्पेक्ट देखते हैं तो कहानी बिल्कुल बदल जाती है। चलिए कुछ एक स्टैटिस्टिक्स वगैरह के बारे में बात करते हैं। एक इंसान आमतौर पे Smartphones पे कितना टाइम बिताता है, वो है लगभग थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स के अराउंड। और एक एवरेज इंसान यहाँ पे ग्लोबली PC पे कितना टाइम बिताता है, दो घंटे चालीस मिनट के अराउंड। लेकिन ये चलो ग्लोबल था, चलो इंडिया कंटेक्स्ट में बात करते हैं जिसमें ज्यादातर लोग कनेक्ट कर पाएंगे। इंडिया में एक साल में पता है कितने मोबाइल फोन बिकते हैं? लगभग एक सौ चालीस मिलियन, सिर्फ टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का डेटा मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर उसके कंपेरिजन में PC इंडस्ट्री में टोटल PCs कितने बिके पूरे इंडिया के अंदर? लगभग थर्टीन पॉइंट नाइन, यानी कि चलो फोर्टीन मिलियन, वन इस टू टेन का रेशियो चल रहा है, यानी कि मोबाइल फोन्स काफी ज्यादा क्वांटिटी में यहाँ पर बिक रहे हैं, लेकिन PC उतनी क्वांटिटी में नहीं है। हालांकि फिर लोग ये भी तो कहते हैं यार कि PC के अंदर आपको ज्यादा बेटर चीजें देखने को मिलते हैं और उसे आप लंबे समय तक चलाते हो। मोबाइल फोन दो गया डेढ़ दो साल में रिप्लेस करते हो, नया ऑफर आता है, लोग नया मोबाइल फोन ले लेते हैं। PC इतना महंगा होता है, कहाँ लोग बदलते हैं। बात बिल्कुल फेयर है, लेकिन जब कहानी अगर हम इसको थोड़ा डिटेल या डेप्थ में जब हम जाएं तो चीजें बहुत ज्यादा बदल जाती हैं। सबसे पहली चीज तो यहाँ पे बदलती है कि लोग आखिर PC का यूज क्यों करते हैं और Smartphone का यूज क्यों करते हैं। क्योंकि ग्लोबल लेवल में बताऊं क्या हुआ था, अगर आप यूएसए में देखेंगे तो वहां पर क्या था कि लोग जब इंटरनेट से कनेक्ट हुए तो पहले वो लोग PC के साथ कनेक्ट हुए थे और उसके बाद मोबाइल फोन आए, Smartphones आए। इंडिया में ये जो कहानी है बिल्कुल अपोजिट है। इंडिया में PC था, इंटरनेट था, चीजें थी, लेकिन जब इंटरनेट से शुरुआती दिनों में कनेक्ट हुए वो हुए तब जब आपका यहाँ पे इंटरनेट सस्ता हुआ। जिस डिवाइस से कनेक्ट हुए वो आपका Laptop या PC नहीं था, वो एग्जैक्टली में एक Smartphone था। और यहीं पे सबसे बड़ी चीज आती है कि आज के समय में ज्यादातर जो पर्सनल लेवल का काम होता है वो लोग एक Smartphone पे करना चाहते हैं। मान लीजिए अगर आपको थोड़ा सा एंटरटेनमेंट चाहिए, रील्स या शॉर्ट्स देखनी है, ज्यादातर लोग PC का यूज करेंगे कि मोबाइल फोन का यूज करेंगे। अगर आपको आज के समय में यहाँ पर अपने मेल्स क्विकली चेक करने, तो क्या PC पे जाके बार बार जीमेल डॉट कॉम को विजिट करोगे या फिर मोबाइल फोन में जीमेल का ऐप से तुरंत यहाँ पे चेकआउट करोगे? यहाँ पे अगर आपको इंस्टाग्राम पे लेटेस्ट कोई पोस्ट देखनी है, आप क्या इंस्टाग्राम को कंप्यूटर के ऊपर ओपन करोगे या अपने मोबाइल फोन के ऊपर तुरंत एक इंस्टाग्राम का ऐप खोल के यहाँ पे काम करोगे? किसी को तुरंत कोई मैसेज भेजना है, PC का यूज करके भेजोगे या फिर आप अपने मोबाइल फोन पे उसे तुरंत टाइप करोगे? कोई आपको अगर इमेज क्लिक करके ऑनलाइन पोस्ट करनी, तो क्या आप किसी DSLR का यूज करके इमेज क्लिक करोगे और उसे अपने कंप्यूटर में ट्रांसफर करोगे फिर आप उसे पोस्ट करोगे, या फिर तुरंत एक Smartphone से क्लिक करके तुरंत आप उसे पोस्ट करोगे? यानी कि काफी सारे ऐसे बेसिक टास्क है जहां पर एक मोबाइल फोन के जो काम होते हैं वो आप PC पे कर सकते हैं, लेकिन यूजर फ्रेंडलीनेस होने के कारण एक मोबाइल फोन पे उसका यूज हो जाता है।
और इस वजह से जो पर्सनल कंप्यूटर वाला जो ज़्यादातर जो काम एक टाइम पे हुआ करता था वहां पे, वो चीज़ें यहाँ पे ट्रांसफर हो चुकी है। इवन काफ़ी सारे जो दुकान वाले होते हैं वो बेसिक जो ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट्स और मैनेजमेंट होता है वो मोबाइल फोन में करते हैं। यहाँ तक कि अगर आपको ऑनलाइन शॉपिंग करनी है तो फ्लिपकार्ट और अमेजन की वेबसाइट है, लेकिन फिर भी लोग मोबाइल फोन की ऐप का यहाँ पे ज़्यादा यूज़ करते हैं। यहाँ तक कि अगर आपको ट्रांजैक्शन वगैरह करने हैं तो मोबाइल फोन पे आप यूपीआई का यूज़ करोगे कि यहाँ पे आप एक कंप्यूटर के अंदर जाके सीधे नेट बैंकिंग का यूज़ करोगे। चीज़ें दोनों जगह हो जाती है, लेकिन जो कन्वीनियंस वाला फैक्टर होता है ना, वहां पे मोबाइल फोन काफी ज्यादा आगे निकला है। इवन एंटरटेनमेंट के अंदर भी ये देखा है मैंने, स्पेसिफिकली यूट्यूब के बारे में बताता हूँ कि यूट्यूब की वेबसाइट पहले आई थी, ऐप बाद में, लेकिन आज के समय में यूट्यूब की ऐप के थ्रू मोबाइल फोन पे जो कंजम्पशन है वीडियो का वो कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू PC. और जो PC पे जो कंजम्पशन होता है ना वो इस तेजी से गिर रहा है कि टीवी उसको सरपास यहाँ पे कर रहा है, कि लोग कंटेंट को टीवी मोबाइल फोन पे ज्यादा कंज्यूम कर रहे हैं बजाय कि Laptop वगैरह के। यार ये कुछ फैक्ट बातें बता रहा हूँ। और यहां से पॉइंट निकल कर आता है कि यहाँ पे पर्सनल यूज के लिए, पर्सनल एंटरटेनमेंट के लिए, कन्वीनियंस के लिए आपका एक स्मार्टफोन एक बेटर चॉइस हो जाता है और ज्यादातर लोग एक मोबाइल फोन के अंदर एक सारे काम यहाँ पे कर सकते हैं। तो क्या इसका मतलब ये हो गया कि टोटली रिप्लेस करते हैं मोबाइल फोन को, PC की बिल्कुल जरूरत नहीं है? आप ऐसा मैं बिल्कुल नहीं करूँ। पर्सनल कंप्यूटर की एग्जैक्टली में जो डेफिनेशन होती है वो चेंज हो चुकी है। PC आज के समय में पर्सनल कंप्यूटर नहीं रह गया, वो हो गया है प्रोफेशनल कंप्यूटर। यानी कि अगर आपको प्रोफेशनल लेवल का टास्क करना है आपको उसके लिए PC की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। जैसे कि ऑनलाइन एक्सेल शीट भरनी है, स्प्रेडशीट्स पे काम करना है, वर्ड डॉक्यूमेंट एडिट करना है, पीपीटी क्रिएट करनी है। मोबाइल फोन में भी कर सकते हो, लेकिन मोबाइल फोन से ज़्यादा इजी कंप्यूटर पर है, जहाँ पे आप टाइपिंग वगैरह करके एक बड़ी स्क्रीन पे बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकते हो। गेमिंग आपका मोबाइल फोन भी करवा सकता है, लेकिन क्या आपको triple A title, high quality की रे ट्रेसिंग ग्राफिक्स एक मोबाइल फोन पे एक्सपेक्ट कर सकते हो? नहीं यार, ट्रिपल ए गेम का जो मजा एक PC पे ले सकते हो वो वहां पे आप ले नहीं सकते। इसके साथ ही यहाँ पे अगर हम बात करें फोटो एडिटिंग की, यार फोटोशॉप तो यार मोबाइल फोन में भी आता है, लेकिन क्या इतने टूल्स, इतने सारी चीजें जितने माइन्यूट डिटेल के साथ एक कंप्यूटर पे आप चीजें एडिट कर सकते हो, क्या वो काम एक स्मार्टफोन पे कर सकते हो? नहीं। यहाँ पे बात करें वीडियो एडिटिंग की, यार मोबाइल फोन पे भी वीडियो एडिटिंग हो जाती है, लेकिन सारी की सारी फिल्में, सारा हाई क्वालिटी प्रोडक्शन, सारा का सारा एक अच्छे क्वालिटी के PC पर ही होता है। कहने की बात है कि अगर प्रोफेशनल टास्क की बारी जब तक आएगी ना, तब तक वहां पे PC आगे निकलेगा। और यहीं पर एक मेन डिफरेंस है। आम जनता, कैजुअल यूजर एक मोबाइल फोन से काम चला सकता है, इवन आप काफी सारे लोग एक मोबाइल फोन के लिए काफी अच्छा काम कर सकते हो, लेकिन PC एक ऐसी चीज है जहां पे जहां प्रोफेशनल वाली बात आती है ना, उसका यहाँ पे कोई तोड़ नहीं है, क्योंकि वहां पे आप एक स्पेसिफिक टास्क की बात कर रहे हो। और सेम कहानी यहाँ पर मैं आपके smartphone versus DSLR versus mirrorless के बारे में कर सकता हूँ। आज के समय में अगर आपको एक तुरंत एक पिक्चर क्लिक करके इंस्टाग्राम पे पोस्ट करनी है, आप उसके लिए प्रॉपर डीएसएलआर कैमरा उठा के उसको यूज करोगे या फिर एक स्मार्टफोन से क्विकली कैप्चर करके आप उस इंस्टाग्राम पे शेयर करोगे।
काफ़ी सारे Professional फोटोग्राफर की अगर आप इंस्टाग्राम ओपन करोगे तो ज़्यादातर जो फोटोग्राफ्स होती है कई सारी वो लोग अपने मोबाइल फ़ोन से लेते हैं, स्टोरीज वगैरह भी अपने मोबाइल फ़ोन से शेयर करते हैं, क्योंकि कन्वीनियंस है, ईजी है, आपको आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें देखने को मिलती है। और इसी कारण से basic point and shoot camera होता है उसे खत्म कर दिया। लेकिन जब भी बारी आती है Professional फोटो शूट की, यार वो Smartphone कितना भी अच्छा हो, फोटो शूट जब भी काम की बारी आएगी यार वो अपना डीएसएलआर मिररलेस ही उठाएंगे, वहां पे काम करेंगे। चाहे बात करें इमेज सेंसर की, चाहे लेंसेज की, चाहे लाइटिंग की, या फिर बाद में बात करें उसे एडिट करने की, कोई भी जो काम होता है वो मोबाइल फोन नाम के लिए सारी चीजें कर सकता है। लेकिन जब भी Professional लेवल की बारी आती है वहां पे एक Professional सेटअप को रिप्लेस नहीं कर सकता। ये बात बिल्कुल फैक्ट है। और जब भी एक पर्टिकुलर Use Case के बारे में बात करें कि जहां पे आपको ज्यादा से ज्यादा नीश में काम करना है, ज्यादा से ज्यादा माइन्यूट डिटेल के साथ काम करना है, वहां पे PC और जो Professional इक्विपमेंट्स होते हैं वही आगे जाते हैं। क्योंकि यही एक चीज है कि नाम के लिए मोबाइल फोन्स इतने पावरफुल हैं, वहां पे आपके कंप्यूटर को भी रिप्लेस कर सकते हैं, मिररलेस कैमरा को भी रिप्लेस कर सकते हैं एक तरह से। यहाँ तक कि apple वाले तो खुद प्रमोट करते हैं कि हम अपना पूरा का पूरा जो इवेंट होता है वो आईफोन से शूट कर सकते हैं। लेकिन रियलिटी यहाँ पर बताऊँ क्या, वो ये है कि यहाँ पे जब भी Professional काम होता है ना, तो वहाँ पे Professional सेटअप, Professional कैमराज, ये सारी चीजें लगती है। और यही एक सबसे बड़ा डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट होता है। तो बात करें तो हाँ, मोबाइल फोन्स ने क्या रिप्लेस कर दिया कंप्यूटर्स को आम जनता के लिए? बिल्कुल हाँ यार, आम जनता जिनको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, कंप्यूटर हो चाहे मोबाइल फोन हो, उनके लिए कर दिया। और मार्केट में जितनी चीज़ से अफोर्डेबल रेट में मोबाइल फोन आए, जितने ज़्यादा बिकते हो, जितना अच्छा पेनिट्रेशन है, जितनी चीज़ से इवॉल्व हुए, वो बात बिल्कुल अलग है। लेकिन जहाँ बात आती है Professional Use Case की, वहाँ पे मोबाइल फोन आपके कहीं भी अटैक नहीं कर पाते। यार ये एक ऐसी चीज़ है थोड़ी सी डिबेटेबल हो जाती है, लेकिन फिर भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ थी जो मेरे को लगा, मेरे को लगा कि आप लोगों के साथ इस बात को शेयर करना चाहिए। लेकिन क्या लगता है आने वाले फ्यूचर में क्या मोबाइल फोन क्या इस लेवल के हो जाएंगे कि एक PC को सच में रिप्लेस कर सके सारे Professional टास्क के कारण? जैसे कि samsung वाले अपने फोन के अंदर dex देते जिसके अंदर एक PC जैसा एक्सपीरियंस भी तो लिया जा सकता है, या फिर आपको मोटोरोला में रेडी फॉर PC मिलता है। हालांकि कॉन्सेप्ट वगैरह बहुत अच्छा है, लेकिन अभी भी इतना ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं है जहां पे आप अपने पूरे के पूरे गेमिंग PC वर्क स्टेशन को टोटली यहाँ पे रिप्लेस कर दो। खैर वो भी एक जमाना हो सकता है फ्यूचर में हम कभी देखें, तब हम उसके बारे में और बात करेंगे। लेकिन आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आप लोग की प्रेफरेंस क्या है, एक PC या Smartphone. ये बात नीचे कमेंट में जरूर बताना ना भूलना। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.